जैक क्लाश 10 और 12 के वैसे स्टूडेंट जिनोंने 2022 में एक्जामिनेसन लिखा है वो बेसबरी से अपने रिजल्ट का इंतजार कर रहे है और जैसे जैसे अपडेट आते जा रहा है वैसे इस चैनल से आपको ये बताया भी जा रहा है कि किस दिन तक आपका रिजल्ट आने का संभावना बन रहा है देखिए पहले बात होई थी कि 14-15 तक रिजल्ट आएगा लेकिन मैंने आपको पहले ही बताया था कि 15 को रिजल्ट आने का कोई संभावना नहीं है और इसके पीछे का कारण मैंने बताया था आपको कि बहुत सारे ऐसे स्कूल है जहां पे इंटरनल म माक्स होते हैं वो जैक के ओफिस तक पहुचे ही नहीं थे और मैं बताऊं आपको कि उसका जो लास्ट डेट था जैक ओफिस में सब्मिट करने का वो 14 जून यानि कि कल तक था अब 14 जून को साम 5 बजे तक डेटेल मतलब स्कूल को सब्मिट करना था और ये कैसे संभाव है कि 14 जून को अगर माक्स सब्मिट किया जाए तो उसके बेसिस पर रिजल्ट 15 जून को रिलीज कर दिया जाए ये बिल्कुल संभाव नहीं था और इससे रिलेटेड अपडेट आपको बिल्कुल पहले चैनल पर दिया भी गया था तो 15 जून को तो रिजल्ट आने का कोई बात ही नहीं उठता है फिलाल अगर अब बात करें कि सर वो तो ठीक है कि 15 को नहीं आ रहा है तो इसके लिए एक अपडेट आई है और अपडेट आपके जैक के जो अध्यक्ष हैं डॉक्टर अनिल महतो उन्हों नहीं दिया है तो उनके बात पे बिल्कुल आप भरोसा कर स चुका है जैक में 14 को लास्ट डेट था तो अब माक्स को उसमें फिट करा जा रहा है माक्स को दिया जा रहा है और रिजल्ट प्रिपेर किया जा रहा है और अगर बात करा जाए कि सर रिजल्ट आने का कब तक चांस है तो रिजल्ट इस माह के अंत तक आने का चांस है क्यो स्कूल के द्वारा भी भेजे जा चुके हैं रिजल्ट बनाने की प्रक्रिया जारी हो चुकी है और इस महीने के अंत तक आपको रिजल्ट देखने को मिल सकता है और रिजल्ट से रिलेटेड जो भी बात हो रहागा जो भी अपडेट आते रहेगा उस सब कुछ आपको बताया जागा इसी चैनल पर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में अगर आप नए हैं इस चैनल को चैनल पर तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजी दोस्तों को लिंक सेर करना मत भूलिएगा मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए thank you thanks a lot and have a great day thank you very much